Welcome to OnlyIAS, स्वागत है आप सभी लोगों का current affairs revision for prelims 2022 में। Environment के करंट अफेयर्स के रिवीजन का ये हमारा आठवां लेक्चर है। आज के इस सेशन में हम अप्रैल महीने के Environment के करंट अफेयर्स को रिवाइज करेंगे।
इस सेशन का फर्स्ट इंपॉर्टेंट आर्टिकल।
सरिस्का टाइगर रिजर्व के बारे में है। अब टाइगर रिजर्व पे बहुत सारे क्वेश्चंस आते हैं, आपको पता है, वैरायटी ऑफ क्वेश्चंस आते हैं, इसलिए मैं यहाँ पे Previous year का क्वेश्चन नहीं डाल रहा हूँ। बाकी जो भी वैसे क्वेश्चंस होते हैं जुड़े हुए मैं आपको बता ही देता हूँ कि देखिए ये Previous year का क्वेश्चन है। बाकी आपको पता है टाइगर रिजर्व से क्वेश्चन आते ही आते हैं। अभी हाल ही में सरिस्का टाइगर रिजर्व में आग लग गई, एयरफोर्स के हेलीकॉप्टर्स पानी की स्प्रे से उसको बुझाने की कोशिश कर रहे हैं। सरिस्का टाइगर रिजर्व वर्ल्ड का ओल्डेस्ट जो माउंटेन रेंज है अरावलीज, उसके आसपास के एरिया में फैला हुआ है। मतलब कुल मिला के ये राजस्थान के अलवर में लोकेटेड है। यहाँ का इकोसिस्टम काफी रेजिलिएंट है, यहाँ पर प्रे डेंसिटी काफी अच्छी है, इसलिए बाकी के जानवरों के लिए यहाँ पर एक अच्छा खाना उपलब्ध रहता है। और ये वो जगह है जब लोकली एक्सटिंक्ट होने के बाद टाइगर्स को रीइंट्रोड्यूस किया गया था। 2004 में जब सर्वे किया गया तो ये पता चला कि सरिस्का टाइगर रिजर्व में टाइगर्स हैं ही नहीं, तो बड़ा हल्ला मचा। 2005 में फॉर्मली इस बात को डिक्लेयर कर दिया गया कि सरिस्का टाइगर रिजर्व में अब टाइगर्स नहीं है। बाद में 2008 में रणथंभौर टाइगर रिजर्व से दो टाइगर्स को लाया गया, रीइंट्रोड्यूस किया गया सरिस्का में, और अभी 2020 में इनके फिगर्स 20 तक पहुंच चुके हैं 12 सालों के स्पैन में। तो अच्छी बात है, उनके लिए प्री बेस भी वहां पे ठीक ठाक है। सरिस्का को वाइल्ड लाइफ सेंचुरी बनाया गया था 1955 में और 1978 में इसे प्रोजेक्ट टाइगर के तहत टाइगर रिजर्व बना दिया गया। यहाँ पे आपको मिलेंगे mountains, grassland, dry deciduous forest और क्लिफ्स। 800 स्क्वायर किलोमीटर का ये पूरा एरिया कवर करता है। फ्लोरा और फौना की बात करें तो रॉयल बंगाल टाइगर के लिए जाना जाता है। यहाँ पर आपको मिलते हैं लेपर्ड्स, नीलगाय, सांभर और चीतल। टेम्पल फोर्ट्स, पेवेलियन और पैलेसेस भी मिल जाएंगे। कंकरवाड़ी फोर्ट ये इस रिजर्व के सेंटर में है। ऐसी मान्यता है कि औरंगजेब ने अपने भाई दारा शिकोह को यहीं पे बंदी बनाया था जब उत्तराधिकार का युद्ध चल रहा था। तो यहाँ पे आपको भगवान हनुमान की एक मूर्ति भी मिलेगी जो पांडवास के समय की मानी जाती है। कुछ और भी राजस्थान के प्रोटेक्टेड एरियाज हैं, जैसे कि डेजर्ट नेशनल पार्क जैसलमेर का, क्योलादेव घाना नेशनल पार्क भरतपुर का, Ranthambore national park, Sajjangarh wildlife sanctuary Udaipur और Ramgarh Vishdhari wildlife sanctuary. ठीक है,
हमारा नेक्स्ट आर्टिकल ड्रिप प्रोजेक्ट के बारे में है, या शॉर्ट में से ड्रिप बोलते हैं, dam rehabilitation and improvement project. अभी न्यूज में ये निकल के आया है कि एशियन कंट्रीज में India सबसे ज्यादा फ्लड मोर्टेलिटी वाला देश है। मतलब यहाँ पर फ्लड से होने वाली मौतें सबसे ज्यादा होती हैं। हर साल कई सारे लोग फ्लड्स में अपनी जान गंवा देते हैं। 2012 में सेंट्रल वाटर कमीशन ने वर्ल्ड बैंक की मदद से ड्रिप प्रोजेक्ट को स्टार्ट किया। जो ड्रिप है इसके माध्यम से हम डैम्स की सेफ्टी और ऑपरेशनल परफॉर्मेंस को बढ़ाने की कोशिश कर रहे हैं। डैम सेफ्टी इंस्टीट्यूशनल सेटअप तैयार किया जा रहा है ताकि डैम को और स्ट्रेंथन किया जा सके। फेज वन में 223 डैम सेलेक्ट किए गए थे सात राज्यों से जिन पे काम किया गया। फेज टू और फेज थ्री के लिए वर्ल्ड बैंक और AIIB ने, यानी कि एशियन इंफ्रास्ट्रक्चर इन्वेस्टमेंट बैंक ने फंड कर दिया है। दस सालों तक ये पूरा प्रोजेक्ट चलने वाला है, अप्रैल 2021 से 2031 के बीच में, जहां पे डैम्स की सिक्योरिटी पे काम किया जाए।
नेक्स्ट आर्टिकल प्रकृति के बारे में है। यूनियन Environment मिनिस्टर ने अभी हाल ही में एक अवेयरनेस मस्कट लॉन्च किया। मस्कट को हिंदी में शुभंकर कहा जाता है।
शुभंकर या मस्कट का मतलब ये होता है कि ये कोई एक इमेज होती है, एक सिंबल होता है जिसका इस्तेमाल करके हम किसी चीज के बारे में लोगों को अवेयर करते हैं या जानकारी देते हैं। अब जो ये शुभंकर है इसका नाम प्रकृति रखा गया है। प्रकृति, नेचर, मतलब एक इमेज जो पहाड़ और बादलों से बनी है। उस इमेज का हम इस्तेमाल करेंगे लोगों को जो ग्रीन इनिशिएटिव्स हैं उनके बारे में जानकारी देने के लिए, या फिर जो ऐसे इनिशिएटिव्स हैं जो Environment को पोल्यूट नहीं करते हैं उनके बारे में जानकारी देंगे। फर्दर इसी लॉन्चिंग इवेंट के दौरान जो green initiative for effective plastic waste management है उनको भी लॉन्च किया गया। प्रकृति एक मस्कट है जो कि अवेयरनेस स्प्रेड करेगा। इसके माध्यम से हम अवेयरनेस स्प्रेड करेंगे। मस्कट कोई इंसान नहीं होता जो घूम घूम के लोगों को बताएगा कि भैया ये करो ये ना करो। ये छोटे छोटे चेंजेस जो हम अपनी लाइफस्टाइल में ऑप्ट कर सकते हैं ताकि Environment हमारा बेटर बने, इसके माध्यम से हम लोगों को इस, इसके बारे में जानकारी देंगे इस इमेज को पोर्ट्रे करके। जो मस्कट है वो लोगों को ग्रीन इनिशिएटिव्स के बारे में भी जानकारी देगा, जो ministry of environment forest climate change, central pollution control board, इनके द्वारा लॉन्च किए जाते हैं। और जो इफेक्टिव प्लास्टिक वेस्ट मैनेजमेंट है उसको भी इंसेंटिवाइज करेगा। कुछ और इनिशिएटिव्स लॉन्च किए गए, बस एक स्लाइड ओवरव्यू लीजिए because ये डैशबोर्ड या एप्लीकेशंस है। तो एक national dashboard on elimination of single use plastic and plastic waste management, इसे लॉन्च किया गया। यहाँ पे सभी स्टेक होल्डर्स को हम एक साथ लेकर आएंगे और कोशिश करेंगे कि जो सिंगल यूज प्लास्टिक है, ऐसा प्लास्टिक जिसे आप एक बार इस्तेमाल करके फेंक देते हैं, जिसमें प्लास्टिक का गिलास या स्ट्रॉ हो सकता है। कुछ होते हैं जो मल्टी यूज प्लास्टिक होते हैं, जैसे कि आपके घर में एक प्लास्टिक की बाल्टी होगी, अब उसका इस्तेमाल आप रोज करते हैं तो उसको लेकर बहुत समस्या नहीं होती क्योंकि प्लास्टिक मोटा हो, एक तो उसका ज्यादा इस्तेमाल होता है, दूसरा उसे रिसाइकिल करना आसान होता है। लेकिन single use plastic, straw, polythene या फिर प्लास्टिक के गिलास, ये सब देखिए एक बार यूज हो गया फिर वो कचरा बन जाता है, तो उसे रोकने की जरूरत पड़ती है। Further extended producer responsibility portal for plastic packaging, इसे भी लॉन्च किया गया है। मतलब जो व्यक्ति इस प्रकार के प्लास्टिक कचरे को पैदा कर रहे हैं उन्हीं की अकाउंटेबिलिटी होगी कि उसको ट्रेस करें और ट्रांसपेरेंसी के साथ उसे वापस से डिस्पोज करें। प्लास्टिक वेस्ट को टैकल करने के लिए सरकार ने कुछ और इनिशिएटिव्स लिए हैं, जैसे कि 2022 तक हमने प्लेज किया है कि हम सिंगल यूज प्लास्टिक को खत्म कर देंगे। प्लास्टिक वेस्ट मैनेजमेंट रूल 2016 को भी अमेंड किया गया, जिसमें किसी भी प्रकार के ऐसे इंपोर्ट को रोका जाएगा जिससे देश में प्लास्टिक कचरा आता है, और हम 1 जुलाई तक सिंगल यूज प्लास्टिक को रोकेंगे। फर्दर जो थिकनेस है प्लास्टिक के बैग्स की, पॉलीथीन की, उसे 75 माइक्रोन से बढ़ा के 120 माइक्रोन कर दिया गया है। इससे दो चीजें हो जाती हैं, एक तो वो प्लास्टिक का बैग महंगा हो जाएगा तो उसका कम इस्तेमाल होगा, दूसरा कि अगर वो प्लास्टिक का बैग मोटा होगा तो उसकी रिसाइकलिंग भी आसान होगी। ये दिसंबर 2022 तक करना है। देखिए प्लास्टिक को लेकर प्रश्न 2019 में पूछा गया था और क्वेश्चन ये था कि माइक्रो बीड्स जो होती हैं उनको लेकर सबसे बड़ा कंसर्न क्या है जब वो Environment में जाते हैं तो।
इसका सही जवाब है कि ये मरीन इकोसिस्टम के लिए बहुत ही हार्मफुल होते हैं। माइक्रोबीड्स का मतलब होता है प्लास्टिक के बहुत छोटे छोटे टुकड़े, मतलब ऐसे कि कई बार वो आपको सामान्य आंखों से दिखेंगे भी नहीं। उनका इस्तेमाल कई सारे कॉस्मेटिक्स में किया जाता है। उसे किसी व्यक्ति ने इस्तेमाल किया, उसके बाद अपना फेस धुला और वो पानी के साथ बह गया, फिर वो चला जाता है समंदर में, नदियों में, तालाबों में, और मरीन इकोसिस्टम को बहुत ज्यादा नुकसान पहुंचाता है क्योंकि वो उसे कंज्यूम कर लेते हैं। हमारा नेक्स्ट आर्टिकल गैनोडर्मा ल्यूसिडम के बारे में है। ये एक प्रकार का मशरूम है जिसे दुनिया भर में पॉपुलराइज करने की कोशिश की जा रही है ताकि लोगों के लिए ये लाइवलीहुड का साधन बने। ये एक मेडिसिनल मशरूम है, बहुत ही काम का होता है, कई प्रकार की हेल्थ डिसीजेस को हील करने के काम आता है, जैसे कि डायबिटीज, कैंसर, इन्फ्लेमेशन, अल्सर, और जो बैक्टीरियल या स्किन इन्फेक्शन होते हैं उनमें भी ये काम आ जाता है। इसे सबसे काफी इंपॉर्टेंट मेडिसिनल मशरूम के रूप में रिकॉग्नाइज किया जाता है क्योंकि इसमें जो केमिकल कॉन्स्टिट्यूएंट्स पाए जाते हैं वो कई सारी बीमारियों का इलाज करते हैं। इसीलिए इसे कई सारे डेकोरेटिव नामों से पुकारा जाता है, जैसे कि mushroom of immortality, celestial herb और स्पीसियस हर्ब। इसे दुनिया भर में रेड रेशी मशरूम के नाम से भी पुकारा जाता है। अगर आप इसका इतिहास खंगालेंगे तो फाइंड आउट कि लगभग पांच हजार सालों से जाना जाता है। चाइना में लोग इसे पांच हजार सालों से जानते रहे हैं। इसका जिक्र आपको कई सारे देशों के हिस्टोरिकल और मेडिकल रिकॉर्ड्स में मिल जाएगा, जैसे कि जापान, कोरिया, मलेशिया, यहां तक कि इंडिया भी। ये यूजुअली या तो लकड़ी पर या लकड़ी जैसे किसी सबस्ट्रेट पर पैदा होता है या उगता है। इसे चाहिए होता है वार्म और ह्यूमिड क्लाइमेट। जैसे लकड़ी की भूसी है तो वहां पर भी ये उग सकता है। हमारा next article Indian tent turtle के बारे में है। यूजुअली ऐसी खबरें आती हैं कि इलीगल माइनिंग की वजह से जो टेंट या किसी प्रकार का जो टर्टल है या स्पीसीज है वो एक्सटिंक्शन में जा रहा है। यहां कुछ अलग रिपोर्ट आई है। ऐसे आरोप लग रहे थे कि नर्मदा नदी के आसपास जो इलीगल माइनिंग चल रही है उसकी वजह से इंडियन टेंट टर्टल एक्सटिंक्ट होने के वर्ज पर है। अभी कुछ रिपोर्ट्स ने यह कहा कि नहीं, ऐसा कुछ नहीं हो रहा है। खैर, न्यूज आई तो इंडियन टेंट टर्टल भी न्यूज में आया। नाम से स्पष्ट है कि इसका नाम टेंट क्यों रखा गया है, और आप इस इमेज में भी देख सकते हैं ये जो टर्टल है इसका शेप बहुत ही अट्रैक्टिव होता है क्योंकि इसका जो ऊपरी कवच है वो एक टेंट के आकार का होता है, और ये इनके लिए एक समस्या का विषय भी है। अक्सर इन्हें इनके इस अट्रैक्टिव एट्रीब्यूट के लिए कैप्चर किया जाता है। ये टर्टल फैमिली जियोनी डिडाई से बिलोंग करता है। फ्रेश वाटर में, वेटलैंड में या स्वैम्प में रहना ये टर्टल पसंद करता है। ये इंडिया और बांग्लादेश का एंडेमिक है। एंडेमिक होने का मतलब समझते हैं कि सिर्फ यहीं पे पाया जाता है, बाकी जगहों पर यह टर्टल आपको नहीं मिलेगा। आईयूसीएन का स्टेटस इसका लीस्ट कंसर्न है। Wild life protection act of 1972 के शेड्यूल 1 में है और साइट्स के अपेंडिक्स 2 में है। खतरा वही अट्रैक्टिव अपीयरेंस, देखने में काफी खूबसूरत होता है, इसलिए लोग इसे अक्सर कैप्चर कर लेते हैं और इन्हें पेट मार्केट में इलीगली ट्रेड किया जाता है ताकि लोग इन्हें अपने घरों में एक्वेरियम वगैरह में ले जाके रख लें। हमारा नेक्स्ट आर्टिकल पाम किंग के बारे में है। हाल ही में एक बहुत ही रेयर प्रजाति की बटरफ्लाई जिसका नाम है पाम किंग, उसे तमिलनाडु में काफी लंबे समय के बाद फॉर द फर्स्ट टाइम साइट किया गया या फिर देखा गया। पाम किंग को ये जो एक बटरफ्लाई या फिर तितली की प्रजाति है, for the first time record किया गया था साउथ इंडिया में। जो ब्रिटिश साइंटिस्ट थे एच एस फर्ग्यूसन, उनके द्वारा इसे for the first time detect किया गया था 1891 में। उसके बाद काफी लंबे समय तक इस बटरफ्लाई, इस बटरफ्लाई की ओर किसी और का ध्यान नहीं गया। वापस से इसे अगेन रिडिस्कवर किया गया 2007 में। ये नाइफिलिडाई जो सब फैमिली है बटरफ्लाई की, उससे बिलोंग करता है। इस प्रजाति की जो बटरफ्लाईज होती हैं ये पाम, कोकोनट या फिर कैलेमस पे रहती हैं या उनके पौधों पर ही अपना जीवन यापन करती हैं। जो बटरफ्लाई है इसका जो कलर होता है वो डार्क ब्राउन होता है और इस पे आपको डार्क बैंड्स भी मिल जाएंगे, इसीलिए इसे रिक्लूसिव यानी कि ये बहुत आसानी से दिखते नहीं हैं और शेड्स में या छांव में रहना पसंद करते हैं। पाम किंग को इसलिए भी देख पाना बहुत संभव नहीं होता because इनका जो कलर होता है वो वुड कलर का होता है, लकड़ी के कलर का होता है। तो ये लकड़ी पे अगर बैठे हों तो ये एक कैमोफ्लेज की तरह वर्क करता है उनके लिए, और इसके जो इनके विंग्स का कलर है वो चूंकि लकड़ी के कलर के जैसा ही होता है, इसलिए ये कम शिकार भी बनते हैं। इनके डिस्ट्रीब्यूशन की बात करें तो ये आपको इंडिया के हिस्से में मिल जाएंगे, मिल जाएंगे म्यांमार में, इंडो चाइना रीजन में, पेनिनसुलर मलेशिया में या फिर थाईलैंड में। ये इंडोनेशियन जो आर्किपेलाग है और फिलीपींस का रीजन है वहां पर भी आपको देखने को मिल जाएगा palm king. Article Barbara forest के बारे में है। उड़ीसा की सरकार प्लान कर रही है कि जो बारबरा फॉरेस्ट का रीजन है उसे इको टूरिज्म मैप में लाया जाए और इस पूरे रीजन में इको टूरिज्म को बढ़ावा दिया जाए। अब पहला सवाल तो मन में आता है कि इको टूरिज्म एग्जैक्टली होता क्या है, उसके बाद तो बाकी की बात आती है। इको टूरिज्म को बेसिकली एक रिस्पॉन्सिबल ट्रेवल के तौर पे देखा जाता है किसी भी नेचुरल एरिया में। कोई भी ऐसा एनवायरनमेंट जहां पर कोई व्यक्ति जब घूमने जाता है तो इस बात का ध्यान रखता है कि वहां का एनवायरनमेंट लॉस में ना जाए, फर्दर जो वहां पे रहने वाले लोकल लोग हैं उन्हें इससे लाभ मिले और जो भी लोग जाते हैं उन्हें जो एनवायरनमेंट है उसको लेकर एजुकेट भी किया जाता है। बहुत ही स्मॉल स्केल पर और low impact form of travel ये होता है जहां पर वो नेचुरल वर्ल्ड को देखते हैं, समझते हैं, उसे प्रिजर्व भी करते हैं। Eco tourism destination basically fragile होते हैं, वहां बहुत ज़्यादा इन्वॉल्वमेंट ह्यूमन का नहीं होता और उन्हें अच्छी तरीके से प्रिजर्व किया जाता है। लोग ऐसी जगहों पर देखना और जाना पसंद करते हैं, गिवन that उस जगह को नुकसान नहीं होना चाहिए। तो ट्रैवलर्स को इसके माध्यम से इंकरेज किया जाता है कि आप ऐसी जगहों पर जाएं जो अनटच्ड हैं लेकिन उसी, उसी लेवल पे मेंटेन करके रखें। तो ऐसे एरियाज में जाने में लोग इंटरेस्ट भी दिखाते हैं और इससे वहाँ के जो लोकल कम्युनिटी के लोग हैं उन्हें भी लाभ मिल जाता है। सबसे पहले तो ये चिल्का लेक का जो रीजन है कोस्टल उड़ीसा में, वहां पर आपको मिलेगा। एशिया का लार्जेस्ट टीक और साल का फॉरेस्ट माना जाता है ये। ये पेड़ बहुत बड़ी संख्या में यहाँ पाए जाते हैं। इनका कारण भी मैं आपको बता दूंगा। जो फॉरेस्ट है वो उड़ीसा के तीन जिलों को छूता है, that is Khordha, Nayagarh और गंजम।
इसे एक ब्रिटिश फॉरेस्ट ऑफिसर की जो वाइफ है, जो एक टाइगर अटैक में इस रीजन में मारी गई थी, उन्हीं के नाम पर इस पूरे फॉरेस्ट का नाम रख दिया गया। वो नाम अभी भी चला आ रहा है। जो ओरिजिनल बारबरा फॉरेस्ट था, यहाँ पे बहुत सारे साल के पेड़ हुआ करते थे। कुछ और भी पेड़ थे जैसे कि पियासल, फिकस, अर्जुन, अशोक और काशी। 1910 के आसपास ब्रिटिशर्स को काफी इंटरेस्ट आया, चूंकि टीक की लकड़ी काफी ज्यादा मजबूत और महंगी बिकने वाली होती है, तो उन्होंने यहाँ पे टीक का प्लांटेशन शुरू करवा दिया। लेकिन ये जो पेड़ हैं आपको बेसिकली वैली में मिलेंगे या फिर पहाड़ों के निचले हिस्से पे मिलेंगे। स्लोप पे चूंकि टीक के पेड़ अच्छे उगते नहीं हैं रॉकी एरियाज में, तो वहां पर आपको टीक के पेड़ कम मिलेंगे और जो नेचुरल फॉरेस्ट पहले हुआ करता था वो उस जगह पे आपको दिख जाएगा। तो वर्तमान में भी जो स्लोप्स हैं वहां पर हमें जो पुरानी नेचुरल फॉरेस्ट हैं वो अच्छी तरीके से दिख जाएंगे। हालांकि साल अभी भी डोमिनेंट कंडीशन में वहां पे आपको दिखता है। जो बाबरा फॉरेस्ट का एरिया है वो ट्रॉपिकल सेमी एवरग्रीन फॉरेस्ट का रीजन है, जहां पर हमें प्लांट्स, हर्ब्स और कई सारे पेड़ मिल जाएंगे। फौना में वहां पर हमें टाइगर्स मिल जाते हैं। देखिए पहले वहां टाइगर होते थे, अभी नहीं मिलते हैं। अभी हमें ऐसा कोई एविडेंस नहीं है कि टाइगर्स वहां पे हैं या नहीं है, हालांकि पहले हुआ करते थे। Further sambar deer, mouse deer और बिसन जैसे कई सारे जीव मिल जाते हैं। कई सारी स्पीसीज बर्ड्स की मिल जाएंगे, specifically little scaly bellied green woodpeckers, ये बहुत बड़ी संख्या में मिल जाएंगे। सावारा ट्राइब इस रीजन में रहती है, जो कि एक उड़िया कम्युनिटी से बिलोंग करने वाली ट्राइब है। सिग्निफिकेंस के बारे में बात करें तो कहा जाता है कि भारत का एकमात्र नेचुरल रिसोर्स वाला रीजन है या कोई एकमात्र फॉरेस्ट है जिसे सीआरपीएफ गार्ड करता है, सेंट्रल रिजर्व पुलिस फोर्स। तो ये एक बहुत यूनिक सी और अलग सी बात होगी आपके लिए भी। हमारा next article purple purple frog के बारे में है। इसका साइंटिफिक नाम है नासिका बैट्रकस सह्याद्रेंसिस। इसे हाल ही में कुछ रिसर्च वगैरह आई है इस पे। इसे इंडियन पर्पल फ्रॉग या पिगनोज फ्रॉग के नाम से पुकारते हैं। आईयूसीएन स्टेटस इंडेंजर्ड है। इसे 2003 में for the first time discover किया गया था। केरला के एस डी बीजू, जो कि tropical botanical garden and research institute के साइंटिस्ट रहे, फर्दर फ्रैंकी बॉस्यूत, ये ब्रूसस से थे। इन दोनों लोगों ने मिलकर इसे खोजा था। वेस्टर्न घाट का एंडेमिक है, मतलब यहीं पाया जाता है। मेजरली कॉन्सेंट्रेटेड होता है केरला और तमिलनाडु के कुछ हिस्सों में। ये बाकी तुल, जो फ्रॉक्स हैं उनकी तुलना में इसका सिर छोटा होता है और पॉइंटेड स्नाउट होता है, जो आगे का हिस्सा है मुंह का। जो एडल्ट्स होते हैं वो डार्क पर्पलिश कलर के होते हैं और ये अंडरग्राउंड टनल्स में रहना पसंद करते हैं लगभग अपनी पूरी लाइफ टाइम। साल में एक बार निकलते हैं ब्रीडिंग के पर्पज से।
आगे बढ़ेंगे with next article that is vaquita porpoise. United States Commission for Environmental Cooperation के अकॉर्डिंग वक्वीता पोरपोइस एक्सटिंक्ट होने वाला है। जो भी बची खुची पॉपुलेशन है उसको बचाने का इमीडिएट प्रयास करना होगा। अगर कोई स्पीसीज एक्सटिंक्ट होने वाली है तो वो दुनिया में कहीं भी हो इंपॉर्टेंट हो जाती है। वक्वीता ये दुनिया की सबसे छोटी कैटेसियन
प्रजाति की मरीन मैमल है या मछली है। इसे लिटिल काउ के नाम से भी पुकारते हैं स्पेनिश में। इसकी डार्क आईज होती हैं, इनफैक्ट डार्क रिंग होती है आंखों के चारों ओर, ये एक स्पेसिफिक फीचर होता है। फर्दर इसकी पीठ का जो फिन होता है वो काफ़ी चौड़ा और बड़ा होता है। देखिए इसके बाद ये पूरा फिन ही है, इस छोटे वाले के चक्कर में ना पड़िएगा, ये पूरा फिन है तो काफ़ी बड़ा होता है, ये इसका स्पेसिफिक फीचर है। बाकी पोरपाइस से इस हिसाब से अलग है because ये वार्म वाटर्स में पाया जाता है और ये उसके लिए अडाप्टेड भी होता है। बॉडी का ऐसा सिस्टम है कि वो एडिशनल हीट को बाहर निकाल सकता है। साई और इल्यूजिव होते हैं, बचते फिरते हैं, कोई बोट्स वगैरह आ रही है तो तुरंत भाग जाते हैं। ये सिर्फ पाए जाते हैं जो नदर्न गल्फ ऑफ कैलिफोर्निया है वहां पर 50 मीटर तक के शैलो वाटर में मिलते हैं। आईयूसीएन रेड लिस्ट में है, क्रिटिकली इंडेंजर्ड और साइट्स के अपेंडिक्स 1 में। आर्टिकल प्रूनस दीनबंधुआना के बारे में है। हाल ही में मणिपुर के कुछ साइंटिस्ट ने एक नई प्लांट स्पीसीज को खोज लिया है जो कि चेरी ब्लूजम की है। ये नई प्लांट स्पीसीज, इसे नाम दिया गया है जो डॉक्टर दीनबंधु साहू हुआ करते थे, जो उनका कंट्रीब्यूशन रहा है उसी को रिकॉग्नाइज करते हुए प्रूनस दीनबंधुआना। फर्दर ये जो प्लांट है ये 25 से 30 मीटर ऊंचा होता है। अगर ये डेंस मिक्स्ड एवरग्रीन फॉरेस्ट में हो तो थोड़ा सा डिफरेंट है जापानीज चेरी ब्लॉसम से, बिकॉज वो मार्च और अप्रैल के महीने में ब्लूम करता है या फिर खिलता है, जबकि ये नवंबर के महीने में ब्लूम करता है। चेरी ब्लॉसम की अगर हम बात करते हैं तो इसे सकूरा ये भी कहा जाता है। ये नेशनल फ्लावर है जापान का और इंडिया जो है वो ट्वेंटी एट्थ कंट्री है जहां पर इस प्रकार के प्लांटेशंस को किया जाता है। हमारा जो नेक्स्ट आर्टिकल है वो अर्थ डे के बारे में है। इस बार का अर्थ डे ऑब्जर्व किया गया, हर साल 22 अप्रैल को इसे ऑब्जर्व किया जाता है और थीम रही invest in our planet. For the first time Earth Day को ऑब्जर्व किया गया था 1970 में, जहां पर 20 मिलियन लोग सड़कों पे उतर आए थे प्रोटेस्ट करने के लिए, जो एनवायरनमेंट का डिग्रेडेशन हो रहा है उसको लेकर। यहां पर यूएस के एक सीनेटर थे गैरी लॉर्ड नेल्सन, उन्होंने लोगों से आह्वान किया था कि वो आएं और पर्यावरण को बचाने के लिए सरकार के ऊपर दबाव बनाएं। इसके पहले कुछ घटनाएं घटित हुई थी, जैसे कि 1969 में सांटा बारबरा में ऑयल का स्पिल हुआ था बहुत ही मैसिव स्केल पे, और भी स्मॉग और नदियों का प्रदूषण, इसकी वजह से लोग परेशान थे। And that was the reason कि इस दिन बहुत बड़ी संख्या में लोग इकट्ठा हुए और इसी दिन को मार्क करते हुए अर्थ डे ऑब्जर्व किया जाने लगा। 2009 में for the first time United Nations ने डेजिग्नेट किया ट्वेंटी सेकेंड ऑफ अप्रैल को international mother earth day, earth day dot O R G, जो कि एक नॉन प्रॉफिट ऑर्गेनाइजेशन है, ये दुनिया भर में अर्थ डे को कोऑर्डिनेट करता है। इसे अर्थ डे नेटवर्क के नाम से भी पुकारा जाता है। ये दुनिया का एक लार्जेस्ट एनवायरमेंटल मूवमेंट तैयार करते हैं ताकि जो लोग हैं और जो प्लेनेट है उसे हम इस तरीके से बचा पाएं कि नुकसान ना हो।
ये माना जाता है कि जो पोल्यूशन है या फिर जो क्लाइमेट चेंज है या जो हमारे अर्थ का एनवायरनमेंट है वो एक कलेक्टिव रिस्पॉन्सिबिलिटी है। और इसी के आधार पर 1992 में रियो डिक्लेरेशन यानी कि अर्थ समिट भी आया, जहां पर हमने कहा कि ये कोई एक देश या कोई एक इंडिविजुअल नहीं कर पाएगा, यहां पर हमें हार्मनी को क्रिएट करते हुए सभी लोगों को एक साथ मिलकर एनवायरनमेंट को प्रोटेक्ट करना होगा। इकोनॉमिक, सोशल और एनवायरमेंटल नीड्स इस तरीके से पूरी हो कि फ्यूचर जनरेशन और ह्यूमैनिटी के लिए वो हमेशा के लिए बनी रहे। ऐसा ना हो कि आज की जनरेशन पूरी तरीके से रिसोर्सेज को एक्सप्लॉइट कर ले और आने वाली जनरेशन के लिए कुछ बचे ही ना। कुछ इंपॉर्टेंट डेज, 22 March world water day, 22 April earth day, 22 May world biodiversity day and fifth of June world environment day.
हमारा next article desert national park के बारे में है। एक ग्रीन एग्रीकल्चर प्रोजेक्ट को F A O global environment facility के द्वारा तैयार किया गया है डेजर्ट नेशनल पार्क के लिए। इससे वहाँ की क्रिटिकल बायोडाइवर्सिटी और फॉरेस्ट लैंडस्केप को फायदा होगा उसके कंजर्वेशन में। बात करते हैं इस नेशनल पार्क के बारे में। ये सिचुएटेड है राजस्थान के जैसलमेर और बरमार रीजन में। ये थार डेजर्ट इकोसिस्टम का पार्ट है। राजस्थान का स्टेट बर्ड यानी कि great Indian bustard, state animal chinkara, state tree यानी कि खेजरी और स्टेट फ्लावर यानी कि रोहिडा आपको इस नेशनल पार्क में मिल जाएंगे। यहाँ पे आपको spiny tail lizard, karat, sandfish prominently wild life family के मिल जाएंगे। कई सारी माइग्रेटरी रैप्टर्स मिलेंगे जैसे कि Himalayan and Eurasian griffon vultures, eastern imperial eagle और सेकर फाल्कन। हमें बहुत पुरानी एनिमल्स और प्लांट्स के फॉसिल्स भी यहाँ पे मिल जाते हैं डेजर्ट नेशनल पार्क में, जो 180 मिलियन साल पुराने तक हैं। 1980 में इसे यूनेस्को वर्ल्ड हेरिटेज साइट में जगह मिली और 1992 में इसे नेशनल पार्क का दर्जा दिया गया। हमारा नेक्स्ट आर्टिकल इंडिया के पहले कार्बन न्यूट्रल पंचायत के बारे में है। जम्मू कश्मीर में सांबा डिस्ट्रिक्ट में एक गांव है पल्ली विलेज, वो बन चुका है पहला भारत का कार्बन न्यूट्रल विलेज। जहां पे देखिए कार्बन न्यूट्रल होने का मतलब ये कतई नहीं होता कि कार्बन का एमिशन नहीं होगा। कार्बन का एमिशन तो होगा, लेकिन हम उसे कॉम्पनसेट करने के लिए उतना कार्बन या तो सिक्वेस्ट्रेट कर लेंगे या फिर ग्रीन एनर्जी का इस्तेमाल कर लेंगे। तो net zero carbon dioxide emission को अचीव करने के लिए हमें अलग अलग तरीके अपनाने होते हैं और यहाँ पे जम्मू एंड कश्मीर का ये गांव फुली पावर्ड है सोलर एनर्जी से, तो बन गया है कार्बन न्यूट्रल पंचायत, जहां पर एमिशन को एलिमिनेट करने की कोशिश की जा रही है। तो यहाँ पे कार्बन डाइऑक्साइड रिलीजिंग प्रोसेसेस को हम कंट्रोल करते हैं जो ट्रांसपोर्टेशन, एनर्जी प्रोडक्शन, एग्रीकल्चर या इंडस्ट्री से निकलते हैं और कई सारे अन्य ग्रीन हाउस गैसेस जो सोर्स होते हैं कार्बन का, उन्हें भी रोकने की कोशिश की जाती है। जैसे कि हमने कहा कि नेट जीरो का मतलब ये कतई नहीं है कि हम एमिशन नहीं करेंगे, बल्कि हम एमिशन को काउंटर करने के लिए, उसे बैलेंस करने के लिए इनिशिएटिव्स लेंगे। इसमें कार्बन ऑफसेटिंग या एमिशन को रिड्यूस करना शामिल होता है।
हमारा नेक्स्ट आर्टिकल स्पॉटेड डियर के बारे में है। एक साल उम्र का जो मेल स्पॉटेड डियर है उसे अभी रानीपेट डिस्ट्रिक्ट में तमिलनाडु के मरा हुआ पाया गया। That's why spotted deer news में आया। स्पॉटेड डियर को एक्सिस एक्सिस या एक्सिस डियर भी कहते हैं या फिर चीतल भी कहते हैं। काफी कॉमन डियर है, अक्सर जो आप हिरन देखते हैं वो यही होता है। इसका जो कलर होता है, ये ग्रासलैंड जो फॉरेस्ट एरिया है भारत का, श्रीलंका का, वहां पे मिलते हैं। गोल्डन फर कलर होता है इनका, दैट्स वाई ये काफी देखने में अट्रैक्टिव लगते हैं और व्हाइट स्पॉट्स होते हैं, तो काफी खूबसूरत लगते हैं, इसीलिए लोग इन्हें देखना पसंद करते हैं।
एक कर्व्ड सींग होती है इनके पास, लगभग तीन फीट उसकी हाइट होती है। वो टाइम टाइम पे साल में एक बार उस सींग को गिरा देते हैं, फिर वो नई उगाती है। मेटिंग सीजन लगभग इनका पूरे साल रहता है। चूंकि वार्म क्लाइमेट में ये रहते हैं तो फिर वहां पर जो फीमेल्स होती हैं वो फर्टिलिटी में काफ़ी कैपेबल होती हैं और ये साल के किसी भी समय जो फॉन्स हैं वो पैदा कर सकती हैं, बच्चे पैदा कर सकती हैं। तो ये स्टेट एनिमल भी है तेलंगाना का, और चूंकि इनकी संख्या पर्याप्त है तो ये आईयूसीएन स्टेटस में लीस्ट कंसर्न है। जो हमारा नेक्स्ट आर्टिकल है वो पेरुम्बकम वेटलैंड के बारे में है। ये वेटलैंड चेन्नई में है, तमिलनाडु में। वहाँ की स्टेट गवर्नमेंट ने बहुत पहले ये कह दिया था कि इस वेटलैंड को फॉरेस्ट डिपार्टमेंट को सौंप दिया जाए, लेकिन प्रोसीजरल डिले की वजह से अभी तक ऐसा नहीं किया गया, and that is the reason कि ये वेटलैंड न्यूज में है। पेरुम्बकम वेटलैंड जो चेन्नई में लोकेटेड है, ये बर्ड्स का एक फीडिंग हैबिटेट है। ये पल्ली करनई जो फ्रेश वाटर मास वेटलैंड है उसी का एक एक्सटेंशन है, फैला हुआ हिस्सा है। जो वेटलैंड है वो बर्ड्स के लिए एक पीसफुल एनवायरनमेंट प्रोवाइड करवाता है चेन्नई में। फर्दर जो पेरम्बकम वेटलैंड है ये 132 स्पीसीज का घर भी है, जिनमें कुछ नाम हैं white spotted garden skink, Russell viper, dwarf gourami, chromide, window pane oyster और कुछ और। इन सारे बर्ड्स के नाम बेसिकली हो सकता है आपको पता ना हो तो याद रखना जरूरी भी नहीं है।
आइए अब बात करते हैं इंडियन वुल्फ के बारे में। अब यहाँ पर इनकी पॉपुलेशन का पहली बार एस्टिमेट लगाया गया है और ये पाया गया है कि 3100 मेंबर्स हैं इस स्पीशीज़ के भारत के अंदर। ये एक सब स्पीशीज़ है आपकी ग्रे वुल्फ की, जो आपको सेमी एरिड एरिया में देखने को मिलती है। अब इन एरिया में आपको देखने को मिलते हैं स्क्रब्स, ग्रासलैंड्स और एग्रोपोस्टरल एरियाज। इसकी मैक्सिमम पॉपुलेशन देखने को मिली है मध्य प्रदेश में, इसके बाद राजस्थान, गुजरात, महाराष्ट्र और छत्तीसगढ़। साथ के साथ आपको ये भी याद रखने की ज़रूरत है कि इनको थ्रेट है जैसे हंटिंग का, इंक्रोचमेंट का, लैंड कन्वर्जन्स का और ह्यूमन एनिमल की कॉन्फ्लिक्ट जो बढ़ रहे हैं उनके कारण इनकी पॉपुलेशन डिक्लाइन हो रही है। अगर बात की जाए इनके आईयूसीएन स्टेटस की तो ये लीस्ट कंसर्न में आते हैं, साइट्स के अपेंडिक्स वन में आते हैं ये। आइए अब बात करते हैं रफ टूथ डॉल्फिन के बारे में। अभी रिसेंटली लक्षद्वीप के एनवायरनमेंट एंड फॉरेस्ट डिपार्टमेंट ने पहली बार पाया है इस स्पीशीज़ को इंडियन वाटर में। अब ये वैसे तो आपको देखने को मिल जाती है ट्रॉपिकल या वार्म टेम्परेट एरिया में और इनके बारे में बहुत कम जाना जाता है। यूजुअली कहा जाता है कि इनका साइज 8.5 फीट तक हो सकता है और ये ग्रे कलर की होती हैं और इनके लिप्स वाइट कलर के दिखते हैं। इसके बारे में और ज़्यादा इन्फॉर्मेशन तो नहीं है, बट आईयूसीएन की लिस्ट के अकॉर्डिंग ये लीस्ट कंसर्न में आता है, दैट्स वाई इतना इनके बारे में जानना ज़रूरी नहीं है। और साथ के साथ साइट्स के अपेंडिक्स टू में आती है ये। अब एक चीज़ याद रखना आप, अगर कोई स्पीशीज लीस्ट कंसर्न है तो सिर्फ आपको उसका स्टेटस याद रखने की ज़रूरत है, बिकॉज कई बार आपको ऑड आंसर्स को एलिमिनेट करने में ये हेल्प कर सकता है, अदरवाइज ज़्यादा डिटेल में जाने की ज़रूरत नहीं है आपको उस पार्ट में। आइए अब जानते हैं इंटरनेशनल मानसून प्रोजेक्ट ऑफिस के बारे में। अभी रिसेंटली इसे लॉन्च किया गया है। मिनिस्ट्री ऑफ अर्थ साइंस ने ये कहा है कि जो हमारा आई I T M है यानी Indian Institute of Tropical Meteorology, ये इसे होस्ट करेगा। यहाँ पर ये अंडर द लीडरशिप वर्क करेगा वर्ल्ड क्लाइमेट रिसर्च प्रोग्राम के और वर्ल्ड वेदर रिसर्च प्रोग्राम के। अब ये जो दोनों ही प्रोग्राम है रिसर्च प्रोग्राम, इन्हें कोऑर्डिनेट कर रही है आपकी वर्ल्ड मेट्रोलॉजिकल ऑर्गेनाइजेशन। अब इसे एस्टैब्लिश करने के पीछे कारण यह है कि हम अपनी जो साइंटिफिक अप्रोच है उसे इंटीग्रेट करना चाहते हैं। हम ये देखना चाहते हैं कि जो सीजनल वेरिएबिलिटी है आपके मानसून की, उसे हम किस तरह से प्रोडिक्ट कर सकें, किस तरह से हम साइक्लोन्स को प्रोडिक्ट कर सकें और किस तरह से हम जो मानसून के बारे में हमारी इंफॉर्मेशन है उसे और ज़्यादा स्ट्रॉन्ग कर सकें। तो इस आर्टिकल में इतना ही, धन्यवाद।
तो आज के इस सेशन में बस इतना ही। Thank you very much.